अगर कोई साजेदार मर जाता है तो उस वक्त हम उसको क्या-क्या पे करेंगे मतलब कौन-कौन से आइटम में उसका हिस्सा दिया जाएगा ठीक है तो दित्थ ओफ अपार्टनर मतलब साजेदार की मृत्यूम अब इसमें हमको आज क्या पढ़ना है तो सेटलमेंट ओफ अकाउंट्स पढ़ना है सेटलमेंट ओफ अकाउंट मतलब खातो का निप्टारा अब खातो का निप्टारा कैसे करेंगे अब चाहे दित्थ ओफ अपार्टनर हो या डिटार्मेंट ओफ अपार्टनर हो अगर कोई साजेदार फॉर्म में किसी भी बिदी से छोड़ कर जा रहा है फॉर्म तो हमको उसका पैसा वापस देना पड़ेगा अब कौन सा पैसा वापस देना पड़ेगा तो जब हमने अड्मिशन ओफ अपार्टनर का चैप्टर पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि जब कोई पार्टनर आता है तो उसको फॉर्म की संपत्ती में भी हिस्सा मिलता है और फॉर्म के लाभ में भी हिस्सा मिलता है तो फॉर्म की संपत्ती में हिस्सा के लिए वो कापिटल लेकर आता है जबकि firm में लाब के हिस्से के लिए goodwill लेकर आता है तो अब वो firm छोड़कर जा रहा है तो firm की संपत्ती में अपना हिस्सा भी छोड़कर जा रहा है और firm की लाब में जो उसका अपना हिस्सा था वो भी छोड़कर जा रहा है तो जो चीजे वो लेकर आया था हिस्सा पाने के लिए यानि की capital और goodwill वो ही चीज वो लेकर चला जाएगा इसके अलावा कुछ चीजों के adjustment हमने admission of a partner के time पे किये थे तो वही adjustment यहां भी होंगे क्योंकि छोड कर जा रहा है तो उन चीजों में वो अपना हिस्सा लेकर जाएगा क्योंकि कुछ चीजे ऐसी होती हैं business में कुछ items ऐसे होते हैं जो previous profits को दर्शाते हैं जैसे revolution पर अगर कोई भी profit और loss होता है तो वो past के profits हैं तो इसी लिए इनका भी बटवारा जरूरी है अगर firm की books में कोई reserves हैं या accumulated profits हैं तो उनका भी बटवारा जरूरी है क्योंकि ये भी past के profits हैं उसी तरह goodwill जो firm की ख्याती है ये भी पीछे से निर्मान होती आई हैं तो इसलिए इसमें भी उसका हिस्सा मिलना जरूरी है तो ये सारी चीजे adjust करने के बाद जो amount निकलेगा ये हम partner को pay कर देते हैं चाहे retirement हो चाहे death हो अंतर बस इतना होगा कि retirement के time पे वो खुद पैसा लेगा लेकिन मृत्यू के time पे वो खुद पैसा नहीं ले सकता क्योंकि वो मर चुका है तो उसका कोई उत्राधिकारी पैसा लेकर जाएगा यानि कि हो सकता है उसका बेटा हो पत्नी हो कोई भी क्योंक लीगल रिप्रेजन्टेंटेटिव है, कानूनन उत्राधिकारी जो है, उसी को उसका हिस्सा मिलेगा, ठेक है, तो लेकिन हिस्सा देने से पहिले, यह ज़रूरी है कि हम वो हिस्सा निकाले, कि कितना पैसा हुसको हमको पे करना परेगा, तो उसके लिए हमारा यह जानना की पार्टनर को हम देते क्या-क्या है तो एक पार्टनर अगर मर गया है तो उसको हम उसका कापिटल बालेंस पे करेंगे हम उसका शेर इन गुडविल पे करेंगे अगर साल के बीच में मरा है तो करिंट एर का प्रॉफिट पे करेंगे और रिवैल्वेशन प्रॉफिट और लॉस में उसका हिस्सा पे करेंगे उसी तरह अगर कोई डिजर्व्स है या एक्युमूलेटेड प्रॉफिट है तो वो हम पे करेंगे इसके अलाव और भी कोई अगर लाव हानी जैसी चीजे हैं तो हम वो भी पे कर सकते हैं हो सकता है इंटरस्ट देने की बात हो हो सकता है जॉइंट लाइफ पॉलिसी हो तो जो भी चीजें आपको कोश्चन में कहेगा question में कहेगा या जो भी agreement में होगा real life में आये तो agreement में होगा और आपके लिए बात करें तो आपकी books में जो question कहेगा वो तो इसी तरह से जो जो items कहेगा हम उसको pay कर देंगे अब ये चीजे adjust करने के बाद हमको पता चल जाएगा कि हम partner को कितना पैसा देंगे अब capital का balance निकालने के लिए अब दो काम कर सकते हैं या तो statement बनाईए और जो जो चीजे जोडने वाली है वो जोड दीजे और जो जो चीजे घटाने वाली है वो घटा दीजे मतलब जो partner से हमको लेना है वो घटा देंगे या दूसरा काम कि आप capital account बना लीजे डिसीज पार्टनर का तो generally capital account ही बनाते हैं तो capital account जब हम बनाएंगे तो ये चीज हम पहले भी पढ़ चुके हैं हाँ यहाँ पे कुछ चीजें बदल जाएंगी लेकिन ये चीजें हम पहले पहले चुके हैं जब हम किसी भी पार्टनर का capital account बनाते हैं तो वो चीजें जो capital को बढ़ाती हैं उसको credit में लिखते हैं और वो चीजें जो capital को कम करती हैं वो debit में लिखते हैं तो ये है आपका format particular amount particular amount और इधर debit इधर के credit amount in rupees अब लिख लेंगे ठीक हैं अब सबसे पहले partner capital account जब हम बना रहे हैं तो मैं आपको capital account का याद दिला देता हूँ कि capital account दो तरीके से बनता था बनता था या है आपकुछ भी कह सकते हैं पहला कि fluctuating capital method और दूसरा fixed capital method fluctuating capital method में सर्फ एक account बनता था जिसमें हम partner के capital से related सारी चीजे लिख देते थे और जब हम fixed capital method follow करते थे तो दो account बनते थे एक partner capital account और दूसरा partner current account पार्टनर current account में जो recording nature के होते थे जो छोटे मोटे आइटम होते थे उन्स सभी items को current account में दिखा देते थे और दो चीजे drawing against capital और additional capital इन दो चीजों को हम partner capital account में दिखाते थे यानि कि opening balance अगर capital का है वो additional capital है वो वो दोनों credit में और अगर drawing है capital के against में तो वो debit में दिखाते थे बाकि फिर हम balance निकाल लेते थे तो इसी तरह से current account में दिखाते थे उसका balance होता था और फिर जो भी items capital account से related है वो सब current account में जाते थे तो इस तरह से हम capital account बनाते थे तो हम यह fluctuating ही लेके चल रहा है यह मान के चल रहा है कि एक ही account बनाना है ठीक है तो by balance bd यानि कि capital का जो opening balance है वो पहले लिखेंगे अगर reserve में हिस्सा मिलना है तो जो भी reserve का नाम हो वो reserve आप लिख देंगे अगर साल के बीच में मरा है तो profit में हिस्सा मिलेगा तो उसको बोलते हैं profit and loss suspense account उसके माध्यम से pay किया जाता है तो इसलिए ये इसको sharing profit काते है इसके बाद by revaluation account मतलब अगर profit होगा तो revaluation का यहाँ पर मैं लिख देता हूँ profit उसके बाद by अगर goodwill में हिस्सा मिलना है तो जो remaining partner है gaining partner है तो gaining partners capital account हो जाएगा ये goodwill के लिए है अगर आपको goodwill write off करना है तो to goodwill write off यानि कि books में जो goodwill होते हैं उसको write off करते हैं अगर revaluation पे loss होगा तो इधर आ जाएगा तो इस तरह से आप partner capital account बनाएंगे अब partner capital account बनाएंगे तो अंत में आप balance निकालेंगे balance generally debit में निकलता है तो इसी लिए to executor account हो जाएगा यानि कि अगर partner का जो भी नाम होगा वो नाम लगा के आप executor account लिख देंगे और ये balance निकल जाएगा जो की executor account में transfer हो जाएगा तो इसके बाद बात आती है कि अब हम pay कैसे करेंगे हमने balance तो निकाल लिया तो balance निकालने के लिए तो capital account बना लिया अब बात आती है कि हम executor को pay कैसे करेंगे तो pay करने के लिए यहाँ से पहले transfer होगा तो executor account आप बनाएंगे इसमें दो cases आपको कह सकता है दो cases क्या कह सकता है कि एक आपने executor को तुरंट pay कर दिया है अब तुरंट pay कर देंगे तब तो आसान है तब तो इसमें कुछ खास करना नहीं है लेकिन अगर आपने इसको loan की तरह treat किया है और उसी तरह pay किया है तो उसके लिए आपको इतने बड़े accounts की जरूरत पड़ेगी अब entry क्या करते हैं executor pay करने का अगर सबसे पहले तो जो capital account का balance निकल जाएगा उसको transfer करने के लिए for transfer of capital balance to executor account यानि कि executor account में आप capital balance को transfer कर रहे हैं तो इसमें हो जाएगा partners capital account debit to executor account यहाँ पर deceased लगा दीजेगा क्योंकि मृत साचेदार है और वैसे तो partner का नाम दिया रहेगा तो आपको यह deceased partners capital लिखने की जुरूरत नहीं पड़ेगी जो नाम लिखाओगा वो लिख नहीं जैसे मालने जैराम दिया हो तो rams capital account debit to rams executor account तो यह तो हो जाएगा कि आपको balance आपने transfer कर दिया executor account में इसके बाद दूसरी entry executor को अगर हम lump sum pay कर देंगे तो lump sum pay करने की स्थिति में एक simple entry करेंगे for payment to executor lump sum तो lump sum में pay करेंगे तो executor account to bank account यानी कि जब भी pay करेंगे हो सकता है 2 महीने के बाद पूरा पैसा पे करेंगे तो लेकिन जब हम 1-8 repent pray करेंगे तो सीधा यह entry कर के बात ख़तम कर देंगे ठीक है लेकिन अगर हम payment किस्तों में करेंगे यानी की हमने कह दिया कि हम आपको 3-4 acquisition में पूरा भुक्तान कर देंगे तो आपको ब्याज भी देना परेगा तो इसे लिए इसकी एंट्री हम इस तरह से करेंगे फॉर पेमेंट इन इंस्टाल्मेंट तो इंस्टाल्मेंट में अगर पे करेंगे तो अगर उसी वक्त जैसे माल लीजी कि 15,000 पे करना है उसमें से 3,000 उसी वक्त पे कर दिया तो अब बचा 12,000 12,000 को कह दिया कि 3 किस्तों में हम आपको भुक्तान कर देंगे 4,000 ठीक है तो उसके साथ आपको ब्याज भी पे करना पड़ेगा तो जो तुरंत पे हो जाएगा उसके लिए यह entry हो जाएगा execute account debit to bank और जब किस्त बना देंगे तो हर किस्त के due होने का entry अलग होगा और payment का entry अलग होगा क्यों क्योंकि किस्त की एक निश्चित तिथी होगी उस दिन किस्त due होगा और उसके साथ ब्याज भी due होगा तो इसलिए दोनों एंट्री करना परेगा ठेक है तो for installment due आप इसको interest के लिए भी लिख सकते हैं entry ठेक है तो for installment due हो जाएगा तो interest account debit to executor account और बाद में आपको payment करना होगा तो for payment of installment तो यह हो जाएगा आपका executor account debit to bank account यहाँ पर जो interest account debit to executor कर रहा है यहाँ पर आपको ब्याज की खाली entry करनी है installment पूरा जो होगा उसमें खाली आपको ब्याज due करवाना है क्योंकि यह पैसा तो पहले से ही due है ठीक है तो उसको अलग से due करवाने की जूरत नहीं है यह सिर्फ आपको ब्याज due करवाना है तो interest account debit to executor और बाद में executor को इकठा पे करेंगे यानि कि 4000 का जैसे भी मैंने आपको बताया किस वो और उसके साथ ब्याज तो यह दोनों यहाँ पर पे होगा इकठा तो अगर आपको executor account बनाने के लिए कहेगा ठीक है तो इधर शुरू में तो transfer होके जो यह balance आएगा capital का जो यह balance है यह हमने उहाँ पे transfer किया है तो by deceased partner's capital account और यह balance हम लिख देंगे उसके बाद हर साल अगर साल आना है तो तिमाही है तो छेमाही है तो यानि कि जब भी किस्त due होगा उस तारीख को हम किस्त due होने के लिए by interest account लिखेंगे ठीक है और इधर to bank account और अगर कोई down payment होगा यानि कि उसी वक्त तुरंत पैसा pay कर दिया है तो immediate payment के लिए आप यहाँ पे एक और bank account लिख देंगे तो एक और bank account आपको लिखना पड़ेगा installment के लिए ठीक है तो यह payment हो जाएगा उसके बाद जो पैसा बचेगा वो balance में लिख दिया जाएगा to balance cd और यह balance आगे carry forward हो जाएगा और फिर से ब्याज due करेंगे और फिर से payment करेंगे ठीक है यहाँ पे फिर से buy interest लिखेंगे इधर to bank लिखेंगे फिर से balance निकालेंगे तो यानि कि जब तक किस्त due होता रहेगा जितने भी किस्त होंगे तब तक आपको यह काम करते जाना है जैसे तिमाही के लिए तो तिमाही के लिए छेमाही के लिए तो छेमाही के लिए यह आपको काम करना है और साल के अंत में books close होते हैं तो यह एक साल का है ठीक है उसका फिर दूसरे साल का अगर छ उसका payment कर देंगे, तो यह है आपका पूरा जो executor वाला concept था, यानि कि जब हम खातो का निप्टारा करते हैं, तो पहले balance निकालते हैं, कैसे, तो partner capital account बना के, partner capital account जब हम बनाते हैं, तो उसमें क्या-क्या चीजे लिखते हैं, तो capital का balance हमने लिख दिया है, हमने reserve लिखा है, reserve म लिखा हुआ है, reserve जब बटवारा होता है, partners के बीच में, तो entry होता है reserve account debit to partners capital account, यानि कि जितने भी partners होगे, उनके profit sharing ratio में reserve बढ़ जाता है, तो इसलिए by reserve account लिखा हुआ है, इसका जो हिस्सा होगा, अगर एक बटा 5 होगा, दो-दो-एक का नुपात है, या एक-एक का नु निकाल लेंगे, इसे पिछले वीडियो में हमने profit and loss suspense account वाला ये, यानि कि जो अगर साल के बीच में अगर partner मर जाता है, तो profit की calculation कैसे करते हैं, वो हमने पिछले वीडियो में कर लिया था, तो वो amount यहाँ पर लिखा गया है, उसके बाद revolution, तो आपको revolution account अगर बनाने के लि जनरली गुडविल की बात लिखी होती है question में, तो आपको क्या करना है, गुडविल का valuation दिया रहेगा, तो ठीक, नहीं, तो valuation आता है, उसके बाद ये देखेंगे, कि इसका हिस्सा, यानि कि जो deceased partner है, जो मृतक साजेदार है, उसका क्या हिस्सा है, और उसका हिस्सा, जो ब होगा, remaining partner का, उसमें से old ratio को minus कर देंगे, तो gaining ratio निकल जाएगा, उस हिसाब से हम फिर goodwill का बढ़वारा कर लेंगे, ठीक है, अगर interest कहेगा, तो उतने दिन का interest निकाल के दे देंगे, उसी तरह अगर books में goodwill दिखाया रहेगा, तो उसको write-off कर देंगे, write-off की entry होती है, partners capital account debit to goodwill account, तो debit में आ गया, उसी तरह अगर कुछ पैसा निकाला हुआ है, जो मड़े हुए साज़दार ने, तो उसको debit में लिख देंगे, और उस पे अगर ब्याज लगा है, तो interest on drawing भी debit में लिख देंगे, अगर revaluation पे loss हुआ है, तो वो भी debit में आ जाएगा, तो इस तरह से हम पूरा adjustment करने के बाद, जो balance निकला है, वो executor account में transfer कर देंगे, ठीक है, तो इस तरह से हम साड़ा काम कर लेंगे, और हमको executor account बनाना होगा, अगर lump sum payment होगा, तो lump sum में तो छोटा सा account बनेगा, और अगर installment में पे होगा, तो आपको जितने भी installment होगे, उतना लंबा account बने ठीक है, तो इस तरह से executor account बनेगा, तो यह है हमारा पूरा concept, अब इसके उपर एक question देख लेते हैं, जिससे हमको थोड़ा और अच्छे से समझ में आ जाए, तो यह है आपका question, राम, मोहन और सोहन आर पार्टनर शेरिंग प्रॉफिट अन लॉज इन 2-2-1, दियर बैलें sheet as a 31st मार्ट 2020, ठीक है, तो कहता है, राम, मोहन और सोहन तीन साज्यदार हैं, जो अपना लावहानी का विभाजन, दो अनुपात, दो अनुपात, एक में करते हैं, और उनका balance sheet दिया हुआ है, balance sheet में creditors दिया हुआ है, 10,000 का, workman compensation reserve दिया हुआ है, 75,000 का, capital दिया हुआ है, 10,000, 10,000, total 40,000, इधर asset side में, tools दिया हुआ है, 3,000 का, furniture है, 18,000 का, stock है, 16,000 का, dators है, 12,000 का, cash in hand है, 8,000 का, और cash at bank है, 500, total हो गया, 57,500, तो ये तो हो गया आपका balance sheet, अब कह रहा है कि कैसे हमको pay करना है, तो सोहन जो है, वो मर गया 30 June को, सोहन died on 30 June 2012, 30 June को मृत हो गया, executor of Sohan were entitled to, यानि कि Sohan के executor को ये चीज़े मिलनी थी, क्या क्या मिलना था, तो capital balance, ये हम पहले से जानते है, 150 as interest on capital, अब यहाँ पर आपको interest on capital का amount दिदिया, लेकिन हो सकता था, कि आपको question में कह देता, कि हम 10% के हिसाप से interest पे करते हैं, तो हम Sohan का capital है, 10,000, 10,000 into 10 by 100, और 30 June को मरा है, 31 March से 30 June, तो 3 महीने, तो गुने 3 बटा बारक कर देते हैं, ठीक है, तो ये हो जाता हमारा interest, उसी तरह दिया हुए share of Goodwill, Rs. 5,000, तो Goodwill का share भी आपको दे दिया, वो भी निकालने की जरूत नहीं है, लेकिन हो सकता था, आपको valuation करने के लिए कहता, और फिर उसमें से उसका हिस्सा निकालने के लिए कहता है, share in profit and loss of current year 750, यानि कि पिछले साल के अंत से अभी तक उसका जो profit में हिस्सा निकला है, वो 750 है, ठीक है, तो ये भी हम पिछले वीडियो में सीख चुके हैं, कि कैसे निकाला जाता है, तो ये सारे information हो सकता है, कि आपको amount दे दे, य आपको अगर निकालने के लिए कहेगा, तो question obviously थोड़ा बड़ा हो जाएगा, हो सकता है, आपको revolution बनाने के लिए कह दे, तो और बड़ा हो जाएगा, इस तरह से जो information additional में जादा देता जाएगा, वैसे वैसे हमारा question का जो solution है, वो बड़ा होता जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपको सारी चेज़े information दे दी है, ठेक है, तो सोहन executor were paid 1400 on 1st July 2020, मतलब क्या है, कि जिस दिन वो मरा है सोहन, उसके अगले दिन हमने सोहन के executor को 1400 रुपया दे दिया, 1400 रुपया दे दिया, और बाकी का जो है balance in four equal annual installment from 30th June 2021 with interest at the rate 6% और बाकी का जो पैसा बचेगा, वो चार equal installment में pay करेंगे, और वो 6% ब्याज के 7, ठेक है, तो आपको सोहन का capital account और सोहन का executor account बनाने के लिए कह रहा है, तो सबसे पहले हम सोहन का capital account बना ले रहे हैं, तब ही हमको सोहन के capital का balance पता चलेगा, जो की हमको देना है, उसको transfer करे बनेगे executor account में, तब जाके executor account बनेगा, तो सोहन का capital account सबसे पहले बना लेते हैं, अब जो जो information हमको इसमें कहा है, वो हम लिख देंगे, सबसे पहले तो capital का balance उसको pay करना है, तो by balance BD, capital का balance है उसका 10,000, तो ये 10,000 उसको pay करेंगे हम, उसके बाद आपको कहा है, कि 150 interest भी देना है, तो by interest on capital, 150, उसके बाद share of goodwill, तो share of goodwill जो है, वो partner हमेशा gaining ratio में pay करते हैं, तो जो बचे हुए साज्यदार है, यानि कि राम और मोहन, उनका gaining ratio आपको निकालना पड़ेगा, और आपको कोई नया ratio नहीं दिया हुआ है question में, इसलिए उनका new ratio है, वो 2 to 2 ही रह जाएगा, यानि कि equal रह उतना ही रह जाएगा, तो उनका gaining ratio भी 2 to 2 ही आएगा, ठेक है, तो यानि कि equal, तो by राम कापिटल और by मोहन कापिटल, ये दोनो equally distribute करेंगे, यानि कि equally pay करेंगे goodwill को, सोहन को, ठेक है, तो goodwill का payment हो गया, share in profit and loss of current year, तो जो profit and loss होता है current year का, वो profit and loss suspense account के माध्यम से दिया जाता है, तो suspense account, 750, इसके अलावा, यहाँ पे एक workman compensation reserve दिया हुआ है, वो भी बांट देंगे, तो by workman compensation reserve, 75,000 का है, और उसमें उसका 1 वटा 5 का हिस्सा है, ठेक है, तो 1500 इसको मिल जाएगा workman compensation का, इसके अलावा, और कोई भी item उसको देने वाला नहीं है, अगर हमको re-valuation कहता, तो हम re-valuation का profit भी लिख देते, ठेक है, profit या loss जो भी आता वो लिख देते, लेकिन इसके अलावा हमको कुछ भी नहीं कह रहा है, यहाँ से के बाद का जो information है, वो executor account से related है, तो वो हम executor account में करेंगे, इसके अ 17,400, 17,400, तो यह हो जाएगा, to sohan executor account, 17,400, तो यह हम executor account में transfer कर देंगे, तो अब हमको इधर बस एक information यह याद रखना है, कि 14,00 रुपया उसी वक्त पे कर दिया है, और पहला installment 30,00 जून 2021 से शुरू हो रहा है, तो हमको सिर्फ information क्या चाहिए थी, तो executor account से आगे वाला, उससे पहले वाले information का हम use कर चुके हैं, तो अब यह information मेरे काम की थी, इसलिए मैंने सिर्फ इसी को यहाँ पर छोड़ा है, अब हम यहाँ पर sohan का executor account बना लेते हैं, तो date भी मैं लिख देता हूँ, अब वो balance सबसे पहले यहाँ पर transfer होगा, किस दिन, तो 1 जुलाई को, ठीक है, यह 30 जून को मरा है, उसे दिन ले सकते हैं, 30 जून को, 2020 है, 2020 है, उसका जून 30 है, ठीक है, तो by sohan capital account, 17,400, ठीक है, इसमें से 14 रुपया उसी वक्त पे कर दिया है, यानि कि July 1st को, पे कर दिया है, 2400 तो to bank account 2400 रुपया ठीक है अब इसमें एक ध्यान देने वाली बात है कि अगला किस्त इस साल नहीं पे हो रहा है सीधे अगले साल 30 जून को पे हो रहा है तो हर साल 30 जून को पे होगा तो खाता कब close हो रहा है तो खाता 31 मार्च को close हो रहा है और payment हो रहा है 30 जून को तो 30 जून से 31 मार्च तक का हर साल ब्याज ड्यू होगा खाली payment नहीं होगा cable 30 जून तक का ब्याज ही पे होगा तो यहाँ पर हमको इस साल कोई किस्त पे नहीं करना है लेकिन जून 30 से 31 मार्च तक का आपको ब्याज निकालना पड़ेगा by interest account और वो कितना होगा तो interest का calculation आपको working note में दिखाना पड़ेगा ठेक है working note number 1 कह लिजए आप इसको first installment में तो first installment में कितना बयाद शामिल है तो दो बयाद शामिल है एक तो होगा 30 जून से 31 मार्च तक हम को निकालना पड़ेगा और दूसरा 31 मार्च से फिर 30 जून तक निकालना पड़ेगा ठेक है क्योंकि yearly है तो हर एक साल 30 जून को ही पे हो रहा है तो ये जो 9 महीने का है वो पहले साल में आ जाएगा और ये 3 महीने का अगले साल में दिखेगा ठीक है तो यहाँ पर 16,000 पर आपको 6% 9 महीने के लिए और यहाँ पर 16,000 का 6% 3 महीने के लिए तो ये आ जाएगा आपको 720 और ये आ जाएगा आपको 240 टोटल आजाएगा 960 ठीक है तो यहाँ पर हम ले लेंगे 720 और इस बार पेमेंट नहीं हुआ है तो इसलिए 18,120 पर बैलेंस निकल जाएगा 18,120 2 बैलेंस BD 2 बैलेंस BD 16,720 और ये इधर आ जाएगा By Balance CD होगा यहाँ पर यह क्लोजिंग बैलेंस है तो CD होगा यहाँ पर BD होगा 16,720 और यह शुरुआती होगा April 1,2021 की बात है यह भी 2021 ही है March यह भी 2021 ही है March 31st ठीक है अभी बैलेंस निकल गया एक और ब्याज निकलेगा June 30 तक का By Interest कितना तो 240 और पेमेंट हो जाएगा 4000 का हमारा किस्त था क्योंकि 16,000 को हमको 4 किस्तों में पे करना था तो 44,000 के 4 किस्त तो टू बैंक कब पे हो रहा है तो June 30 को 2021 में टू बैंक अकाउंट 4,960 अब फिर से March 31 को आपको ब्याज निकालना पड़ेगा सेकंड इंस्टॉल्मेंट में फिर से दो ब्याज शामिल है इस साल का 9 महीने का अगले साल का 3 महीने का तो 30 June 21 से 31 March 22 तक का और 31 March 22 से 30 June 22 तक का अब 12,000 पे निकालना पड़ेगा 12,000 का 6% 9 महीने का और 12,000 का 6% 3 महीने का ठीक है तो एक हो जाएगा 540 180 तो यह हो जाएगा 720 ठीक है तो यहाँ पर पहला हम जो ब्याज है वो लिख देंगे By Interest 540 तो यह Due हो गया और इधर 2 Balance CD निकाल देंगे March 31 को 22 में यहाँ भी 2022 आ गया ठीक है तो टोटल हो गया 12,540 अब यह इधर फिर से आ जाएगा By Balance BD 12,540 और इस साल का फिर से ब्याज हम लगा देंगे 180 एक सो अस्ती पेमिंट हो जाएगा टू Bank Account 4720 ठीक है और फिर से एक और इंट्रस्ट हमको यहाँ पर लगाना परेगा ठीक है अब इसकी जरूरत हमको नहीं है तो इसको हम मिटा देते हैं और हमारा एक काउंट इतने में पूरा बन जाएगा तो थर्ड इंस्टॉल्मेंट में फिर से जब हम आएंगे तो 30 जून 22 से 31 मार्च 22 तक निकालना परेगा आपको और 31 मार्च 23 से 30 जून 23 तक निकालना परेगा ठेक है उसी तरह जब 4 इंस्टॉल्मेंट में आएंगे तो हम इंट्रस्ट का काम अपना खदम कर ले रहे हैं ताकि खाली अकाउंट में लिखते चले और उधर हो जाए हमारा 30 जून 23 से 31 मार्च 24 तक और 31 मार्च 24 से 30 जून 24 तक 4 इंस्टॉल्मेंट का काम हो जाएगा यहां पर 8 खजार परे निकलेगा 6 परसेंट की दर से 9 महीने का और 8 खजार पर निकलेगा 6 परसेंट की दर से तीन महीने का तो यह हो जाएगा 360 और यह हो जाएगा 120 यह हो जाएगा 180 और यह हो जाएगा 60 तो यह आगया 240 और यह आगया आपका 480 ठीक है? अब इसको हम इदर लिख लेते हैं तो 180 के बाद 360 पेर्मिंट हो चुका है तो खाली बैलेंस निकालना है तो यह कितना बैलेंस निकलेगा? 130 80 130 80 यहाँ पर 2 बैलेंस CD निकल जाएगा हमारा 8306 ठीक है? तो यह आगया हमारा उसके बाद इधर आ जाएगे तो फिर से लिख देंगे बाई बैलेंस BD 8306 और दोनों इंट्रस्ट को लिख देंगे एक इंट्रस्ट है हमारा 360 के बाद 120 का और दूसरा इंट्रस्ट है हमारा 180 का ठीक है? इधर 2 पेमिंट हो जाएगा 2 बैंक 4480 यह हो जाएगा आपका 8600 8600 8600 8600 2 बैलेंस CD 180 by balance BD 4180 और फिर यहाँ पर 180 वाला ब्याज लिख चुके हैं तो by interest एक ही बाद बाला होगा 60 रुपया ठीक है? और इधर हो जाएगा 2 bank account 4240 मामला close 4240 4240 यहाँ पर जो भी date है तो यह है आपका पूरा solution ठीक है? तो पहले हम सोहन का जो capital का balance है उस वो निकाल लिया है यानि कि deceased partner के capital का balance निकाल लिया है और उस balance को हमने installment में pay कर दिया है अगर lump sum में payment होता तो हमको इतना कुछ करने का जुरूत नहीं परता इधर capital से transfer होता इधर to bank होता बात खतम यहीं पर मामला close हो जाता ठीक है? तो यह है installment में payment का तो इसी लिए इसमें थोड़ा लंबा चला है ठीक है? तो यह है आपका पूरा concept अगर आपको इस पूरे concept में कोई भी दिक्कत है तो आप YouTube के comment में Facebook पे Instagram पे यह हमारे Telegram चैनल पे हमको message कर सकते हैं हमसे contact कर सकते हैं अगर आपको यह video पसंद आया है तो video को like करें पेज को subscribe करें और bell icon दबाएं ताकि आपको आगे के वीडियो के update मिलते रहें धन्यवाद